Hello friends, this is Opender Singh, welcome to my YouTube channel real time Opender Singh. आज की वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि M.Ed का जो कोर्स होता है वो कब करना चाहिए, क्यों करना चाहिए और M.Ed के कोर्स को करते वक्त आपके पास क्या एजुकेशन होनी चाहिए, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, कंप्लीट विषय पर आपसे चर्चा करेंगे। यदि आप इस अपडेट को जानना चाहते हैं वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और जो साथी चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि भविष्य के अपडेट्स आपको समय अनुसार मिल सके और आप इस चीज़ का कंटिन्यू लाभ उठा सकें। साथियों साथियों बात करते हैं M.Ed कोर्स की। M.Ed कोर्स जिसका यदि फुल फॉर्म की बात करें तो M.Ed की फुल फॉर्म होती है मास्टर ऑफ एजुकेशन, यानी कि ये मास्टर का कोर्स है, मास्टर ऑफ एजुकेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। इसकी बात करेंगे हम कि जो M.Ed का कोर्स होता है कितने वर्ष का होता है और इसको करने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। साथियों M.Ed कोर्स की मैं बात करूं तो ये जो कोर्स होता है ये टू ईयर का कोर्स होता है, यानी कि दो साल का कोर्स होता है और दो साल का कोर्स ये चार सेमेस्टर के अंदर होता है, यानी कि इसके एग्जाम जो होते हैं वो सेमेस्टर मोड में होते हैं, एनुअली मोड में नहीं होते हैं। जिस प्रकार आप बीएड करते हैं उसी प्रकार आपको M.Ed करना होता है। बीएड में एनुअली मोड पर भी एग्जाम्स की सुविधा होती है, कुछ एक यूनिवर्सिटी ऐसी सुविधाएं देती हैं, बट M.Ed में ऐसा कुछ भी नहीं है। M.Ed भी दो साल का कोर्स है, चार सेमेस्टर में इस कोर्स को कंप्लीट किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं कि M.Ed करने के लिए आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए। साथियों M.Ed करने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन का डिग्री होना चाहिए, प्लस में आपके पास बीएड होना चाहिए। यानी कि ग्रेजुएशन की बात करें तो बीए, बीएससी या फिर बीकॉम या फिर अन्य कोई स्ट्रीम आपके पास है तो वो भी चलेगी, प्लस बीएड, ये चीज़ होनी ज़रूरी है। साथ में यदि आप बीएससी बीएड करते हैं तो भी चलेगा और यदि आप एमएससी बीएड करते हैं तो भी चलेगा। यानी कि ये बीएससी बीएड का जो कोर्स है ये भी चार साल का है और एमएससी के साथ बीएड यदि आप करते हैं तो भी आप M.Ed के कोर्स को कर पाओगे। कहने की बात ये है मोटे मोटे शब्दों में कि आप यदि M.Ed करना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन की डिग्री के साथ साथ आपके पास बीएड की डिग्री का होना अति आवश्यक है। यदि आपने बीएड नहीं की है तो आप M.Ed में एडमिशन नहीं ले पाएंगे, M.Ed बिल्कुल भी आप नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ का रखें ध्यान, यदि M.Ed करना चाहते हैं तो उससे पहले आपको बीएड करनी है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पर बात करेंगे, भारत में यदि कोई बच्चा बीएड के बाद M.Ed का कोर्स करना चाहता है तो इस M.Ed के कोर्स में कितनी फीस पे करनी पड़ती है। साथियों यदि गवर्नमेंट संस्थाओं की मैं बात करूं तो ये बीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार के बीच में आपको फीस पे करनी पड़ती है। ये है गवर्नमेंट संस्थाओं की फीस। इसी के साथ साथ भारत देश में बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहां प्राइवेट कॉलेजेस भी हैं या फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटियां हैं जो M.Ed का कोर्स कराती हैं। यदि उन यूनिवर्सिटियों की मैं बात करूं तो ये फीस आपकी पचास हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक हो सकती है।
यानी कि पचास हज़ार से लेकर एक लाख तक की फ़ीस आपकी हो सकती है। यदि कोई और अच्छी रेपुटेटेड यूनिवर्सिटी है तो उसकी फ़ीस और भी ज़्यादा हो सकती है। मिनिमम आप मान के चलें कि तीस हज़ार से आपकी फ़ीस स्टार्ट हो जाएगी। और फर्स्ट प्रेफरेंस आप गवर्नमेंट कॉलेज को दें। यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज या किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में या फिर यूनिवर्सिटी कैंपस में आपको M.Ed में एडमिशन मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। यदि नहीं मिल पाता है तो प्राइवेट कॉलेज की भी चॉइस कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। डिग्री जो है वो इक्विवेलेंट रहती है, बट थोड़ा कहने की बात यह है कि यदि आप किसी रेपुटेटेड यूनिवर्सिटी से करके आएंगे और कहीं आप जॉब के लिए इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो वहाँ जैसे ही आपकी मार्कशीट को देखा जाएगा, आपकी डिग्री को देखा जाएगा M.Ed की को, तो उसका एक अलग ही इफेक्ट पड़ता है कि आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हैं, तो उनके माइंड में दिल्ली यूनिवर्सिटी या फिर बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ हैं उनकी एक अच्छी रेपो है, तो उन चीज़ों का फ़ायदा आपको इंटरव्यू के दौरान मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है कि यदि आप M.Ed का कोर्स कर लेते हैं तो आपको जॉब कहाँ मिल सकती है। साथियों, M.Ed का कोर्स करने के बाद आप टीचिंग लाइन में जा सकते हैं। उच्च स्तर के जो बच्चे होते हैं उनको पढ़ा सकते हैं। विशेषकर जो बच्चे बीएड करे हुए होते हैं उनको पढ़ाने के लिए भी M.Ed किए हुए टीचरों की आवश्यकता होती है। या फिर M.Ed करने के बाद आपके पास एक अपॉर्चुनिटी और भी बनती है कि आप पीएचडी भी कर सकते हैं। आप पीजी का कोर्स करके आप उच्च लेवल के जो यूनिवर्सिटी कैंपस हैं या फिर कॉलेज के जो कैंपस होते हैं या फिर जो आपके प्लस वन प्लस टू के जो बच्चे हैं उनको भी आप पढ़ा सकते हैं। अच्छी अपॉर्चुनिटी है। M.Ed करने के बाद आप लोगों को काफ़ी अच्छी सैलरी दी जाती है। सैलरी की बात हम करें तो मिनिमम जो सैलरी है M.Ed करने के बाद यदि आपके पास अच्छी मतलब की योग्यता है तो चालीस हज़ार से लेकर आप इसको एक लाख रुपए तक भी अचीव कर सकते हैं। समय अनुसार जिस प्रकार आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा आपकी जो सैलरी है वो समय अनुसार बढ़ती रहेगी। अब कुछ बच्चों के आते हैं कमेंट्स कि सर यदि हम अपना M.Ed का कोर्स करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें कुछ कॉलेज सजेस्ट कीजिए कि हम किन कॉलेजेस से करें या किन यूनिवर्सिटियों से करें। तो साथियों, स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि ये सभी वो कॉलेज हैं जो M.Ed के लिए प्रसिद्ध हैं। आप इनमें से किसी भी कॉलेज की चॉइस कर सकते हैं। यदि आपके अच्छे मार्क्स हैं, एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद आपने अपनी जो चॉइस है, जो रैंक है आपकी अच्छी आई है तो आपको टॉप के कॉलेज मिल जाएंगे। इसमें दोनों प्रकार से एडमिशन होते हैं। जो बच्चे प्राइवेट कॉलेजेस में लेते हैं वहाँ डायरेक्ट एडमिशन हो जाते हैं। जो यूनिवर्सिटी कैंपस में जाते हैं उन लोगों के लिए एंट्रेंस एग्जाम होता है। एंट्रेंस एग्जाम होने के बाद उन लोगों को एडमिशन दिया जाता है। एक चीज़ का आपको और बारीकी से ध्यान रखना है कि इसके लिए एक मिनिमम परसेंटेज का क्राइटेरिया होता है। जैसे कि बीएड आपने की है तो बीएड में पचास या पचपन परसेंट मार्क्स आपके होने अति आवश्यक हैं, उसके बाद ही आप M.Ed में दाखिला ले सकते हैं। तो आप इस चीज़ को बारीकी से रखें। यदि आपके माइंड में M.Ed करने का विचार है तो बीएड में आप पचपन परसेंट कम से कम लेके आएँ, उसके ऊपर फोकस करें, अन्यथा फिर आप M.Ed के अंदर दाखिला लेने से वंचित रह जाएंगे यदि आपकी परसेंटेज कम हुई तो। काफ़ी सारी यूनिवर्सिटियाँ भिन्न भिन्न प्रकार से इसके एडमिशन कराती हैं। एंट्रेंस एग्जाम जो कराती हैं वो इस परसेंटेज को महत्व नहीं देती हैं, बट जो डायरेक्ट एडमिशन कराती हैं वो एंट्रेंस एग्जाम जो डायरेक्ट एडमिशन कराती हैं वो बीएड में पचपन परसेंट मार्क्स होने अति आवश्यक है, इसको अहमियत देते हैं। तो साथियों, आज की वीडियो में आप लोगों के साथ ये जानकारी शेयर करनी थी। अपडेट कैसी लगी, क्या इन्फॉर्मेशन आप लोगों को सीखने को मिली, कमेंट बॉक्स में हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और भविष्य में आप किस टॉपिक के ऊपर, अब मैं किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं हमें सजेस्ट कीजिएगा। और यदि कोई भी साथी हरियाणा से बीएड या M.Ed का कोर्स करना चाहता है तो स्क्रीन पर आप लोगों को मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा होगा, इस मोबाइल नंबर पर आप कॉल करके हमसे संपर्क कर सकते हैं। हरियाणा में काफ़ी सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो M.Ed का, बीएड का या फिर डीएलएड का कोर्सेज कराते हैं, तो हम लोगों से जितनी संभव होगी आपकी मदद करेंगे। और यदि आप बीएड में हरियाणा से दाखिला लेना चाहते हैं तो ज़रूर इस कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क कर सकते हैं।